Top Places to Explore in Denmark Denmark में कौनसी कौनसी जगह आपको explore करना है तो चलिए शुरूर करते हैं Denmark में कौनसी कौनसी जगह visit करना है वैसे Denmark में तो numerous islands है home to royal palaces है उसके बाद colorful harbor, nature और बहुत कुछ है So हमारा first destinations होगा Rosskild और Copenhagen से आप first Rosskild जाएए Rosskild में आप जाएए Rosskild Cathedral जाएए उदर का stunning architecture देखिए Lot of Danish का history आपको उदर देखनों को मिलेगा उसके बाद उदर ही Rosskild Cathedral में Past Queens and Kings का coffin सब उदर ही है आप ओभी देख सकते हैं यह सब होने के बाद आप next जाएए Ragnarok Museum Ragnarok is a music museum है अगर आप music lover है तो आपको surely उस museum में आपको जाना है So Ragnarok music museum हम जाएए उसके बाद जाएए वाइकिंग ship museum जाएए Viking ship museum बहुत अच्छा है Viking ship museum में आपको 5 different Viking ships आपको देखने के मिलेंगे जो जोर के अंदर preserve था उसको ही museum में डिस्पले में रखा है इसके बाद वाइकिंग museum उसके बाद रखना रॉक music museum ए तीनों जगह के अलावा और भी जगह है आपको रॉस्पले में देखने के लिए तीनों जगह आपके आड़ कीजिए हैं सो अभी हम चलते हैं सेकेंड डिस्पले खेंट पे health single और health जए ममें आप जाहिए क्रॉंबबॉर्क कैस्टलक्रव क्रॉंबग कैस्टल बहुत इंटरेसिंग नहीं है सब्वंत रॉत देखने के लिए और सगेंड प्लेश आप जाईए और यह तो एक्वारियम और सॉल्ट वाटर अकवारियम भी बोलते हैं वो भी जगह जाईए बहुत चोटा अकवारियम यह लेकिन बहुत अच्छा है उस अक्वारियम में आप fish feeding भी कर सकते हैं और crab catching भी कर सकते हैं बहुत इंटर्सिंग है सो यह दोनों जगह अब शोरली अब कैट्रेव में आड कीजिए इसके अलावे भी बहुत जगह है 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 घल सिंग में जाने के लिए बट एद दोनों जगह थोड़ा दिखता है so hammer trust castle ruins is the number of us destination उसके बाद जाए ओपल लेक जाए वह एक old quarry में है और उदर आप swimming भी कर सकते हैं और ओपल लेके बाद आप तर्ड डिस्टेशन पर जाए नाशनल नाशनल म्यूजियम एन आर्ट म्यूजियम वह थोड़ा बड़ा म्यूजियम है और म्यूजियम का बिल्डिंग का architecture भी बहुत अच्छा है तो उसको भी आप देखिए बहुत ब्यूटिफुल म्यूजियम सो एक तीनों जगह मैं आपको born home में recommend करूंगा आप एक तीनों जगह विशिट कीजिए तो अभी चलते हैं थोड़ी फॉर्थ डिस्नेशन और फॉर्थ डिस्नेशन से बिरूर जाये है उसके बाद जाहिए एगाम जाएं ऊफ्रेशना से बार एक पाट टा देenne फोलेत जारा सकते हैं फिर टो पीड़ो बोटे ऑस बहुत कुछ दो दिखने के लिए और बहुत अनिमल से उसके बाद आप एक्टिवीटिस भी उधर कर सकते हैं लाइक कैकिंगे सेलिंगे सेलिंगे सेलिंग ऑन दे आई-लैंड है जोड के अंदर होता है वह सब अच्छा है देखने के लिए सो अभी हम चलते हैं फिफ्ट देस्टेशन पर और आरस में आप जाएए फर्स्ट देन केंबले बाई और देन केंबले बाई इसन ओपन एर टाउन म्यूजियम में बहुत अच्छा म्यूजियम है वह बहुत पॉपलर टूरी स्पॉर्ट बहुत लोगा आते हैं देखने के लिए अब फुल टेशा एक्सेंट के लिए और तो इसको भी अफिसेट कीजिए याएन्दक मॉस्गाट मूजियम एक एंथ्ट्रोपोलीजियम में बहुत इक्सेलन टो तक हो इसका उरी आड्सीर्यम है वह दरो है न technologies त운 करले एक like 2000 years old human body एक well preserved interesting way में preserve करके रखा है सो देखने के लिए बहुत अच्छा है anthropology museum के अंदर photography अलोट ही होता है साल फुदर ही जाकर देख सकते हैं बहुत अच्छा वह देखने के लिए सब्सकोंपी देखें और बोथ भी बहुत फेहमस है एर उसमें बोथ बहुत कर बहुत जाते हैं वह उसको भी आप जाईये बहुत अच्छा है सब्सक्राइब चलते हम सिफ्ट डेस्टेशन स्काइगन डेन्मा का नौटन मोस्ट सिटी एंड उसके बीच में पैदल जा सकते हैं बहुत अच्छा वह देखने के लिए आप जगा जाएं उसके बाद अगर आप लग्की है तो आप सील्स भी उतर सपोर्ट कर सकते हैं सरौंडिंग में बहुत बंकस भी हैं वोल्ग वार टू का बंकस है अब उसको भी देखिए और लाइटोस है विच इस दो ओल्डेस्ट इन डेन्मा आप वह भी विसिट कीजिए उसके बाद स्पेक्टाकुलर सैंड कवर्ड चर्च है आप उसको भी विसिट करना है यह सब हो आप जाए राजबर्ग मायल और राजबर्ग मायल डेन्मार्क बिगस्ट शिफ्टिंग सैंड यू ने बहुत अच्छा है वह दिखने के लिए और हाइक कीजिए उधर से आपको व्यू बहुत अच्छा दिखता है ओँ होने के बाद आप जाईए स्कैंगन मुजियम और सब के लिए चोटे से बड़े तक सब के लिए उधर एक्टिविटेस बहुत है तो अगर लिगो लैंड बिलन रसाट जा रहा है तो आप ऑनलाइन से अडवांस में टिकेट ले लिजिए उधर बहुत टाइम लगता है और मिलता भी नहीं है बहुत क्लोड है बहुत अब आगे बढ़ते रहिए सो 7th decision हो गया अभी हम चलते हैं 8th destination पे and the 8th destination is fur island और fur island voted as the most wonderful island in Denmark so while अब शोर लिजाए उस island लिमफोर्ट में आता है वो island में landscapes meted with molar and volcanic ash ay so landscape बहुत अच्छा दिखता है वो fur museum में वह भी देखिए skinic beaches है उसमें activities भी होता है उसको भी explore कीजिए और पूरा fossil से lifted है so fossil का भी export कर सकते हैं so fur island is a must visit place अभी हम चलते हैं 9th destination पे 9th destination is Thai national park is THY Thai national park so Thai national park बहुत पुराना national park है Denmark में and one of the most popular tourist attraction है बहुत तूरिस लोग उदर आते देखने के लिए और थाय national park में आप लाइटोस जाहिए huge beaches से लेक्स जाहिए fishing trip कीजिए इसके बाद museum भी है best to see wild nature बहुत अच्छा है वो देखने के लिए and beaches बहुत बड़े-बड़े है small villages बहुत है फिर आप surfing भी कर सकते हैं और बहुत सारे विंडी sports activities भी है so वह सब आप explore कीजिए थाय नाश्वर पार्क इस दे नाइन्थ देस्टनेशन नाओ लेट्स गो टो टेन्थ देस्टनेशन फैरो आइलेंड्स फैरो आइलेंड्स आप फेरी से या भाई आर से जाना है अब डेन्माक जा रहे तो उस आइलेंड को शूरली विसिट कीजिए उधर का नजारत तो अलगी है इस अन आइकोनिक लांसकेप इंडेन्माक शूरली आपके आइड्स कीजिए और फैरो आइलेंड्स पे नमबर वन आता है मुलाफुसुर वाटरफॉल मुलाफुसुर व प्यू देखें बहुत अच्छा दिकता है वो सो सकंड प्लेस वास् ट्रानिपां अंधे थो प्लेसस ढ्रंडर्टा प्लेंगर नीर में अब और लेऊट एक शी अंधर अगर आप लखकी है और तो सी आज के अंदर आपश्क बोड को पोड में जाये बहुत अच्छा दिए है वो सो ड्राइगनिर भी आप जाहिए और फॉर्थ वन इस कलूर लाइटाउस और कलूर लाइटाउस भी बहुत फैमस है उदर का सीनरी में जेम्स कुमांड का जेम्स बांड का शुर्डिंग हुआ था नो टाइम टू नो डाइ उस पिचर का शुर्डिंग उदर ही हुआ सो जगह भी आप जाए उसके बाद जाए वेस्ट मामा सी क्लिफ्स और सी क्लिफ में आप सेल भी कर सकते हैं नीचे उतर के आप सेलिंग भी जा सकते हैं अगर सेलिंग में आप जब 10 तौसंस ऑब बर्ड्स उपर उड़ते देखने के लिए बहुत नजारा बहुत अच्छा होता है वेस्ट माम सीकलिफ भी आप जाए बहुत अच्छा है एक हो अभी मैं आपको 你 देनमार्क से आपको पूरा लोकेशन का जगह मैंने बोल दियों कहां का जाना है तो अभी हम चलते हैं कोपनाइगन में क्या क्या जगह देखना है कोपनाइगन में भी बहुत जगह देखने के लिए लेकिन मैं आपको 10 जगह रेकमेंड करूंगा इसके अलावे भी बहुत ज सकते हैं लाइक तर्की वल्चों से बैक्टिरिन कैमल से लाइन से फिर ब्लैक कैप स्कूर्ल मंकी से और भी बहुत देखने के लिए और बुद बड़ा है सो कोपनाइगन जू आप शोले विसर्च कीजिए उसके बाद जाहिए दराउं टावर इस दो ओल्टेस्ट अब्ज स्टिल फॉंक्शनिंग बहुत अच्छा टावर है वो देखने के लिए अब्जर्वेटरी है वो सो वह भी अब देखिए वो देखने के बाद आप जाहिए टिवोली गाडन जाहिए इस देखने के बाद बहुत बड़ा गाडन है लॉट अफ इंट्रेस्टिंग राइट इस देखिए फिर गाडन से थीम पार्क है एक दम कोपेंगें के सिटी सेंटर में ही है तो टिवोली गाडन जाहिए आप उसको भी एक्स्प्लोर कीजिए उसके बाद जाए नाश्नल म्यूजीयम ऑफ डेन्मार्क नाश्नल म्यूजीयम देन्मार्क भी बहुत अच्छा है पूर कलेक्श्ट इदर अर्टिफेक्स कलेक्श्ट इस बाहत है और हमल्च व लिए बहुत अच्छा है फिर क्लेज heavily बॉट और लगाए उसका में भी आक है से उसको भी आप शुरली विसेट कीजिए उसका आखिटेक्ट्रल डिजाइन एकदम स्मार्ट वे में बना है तो वह कोपनहेगन ओपर आप एड कीजिए उसके बाद चलाएगे एक ग्रस्टेन बोर्ग पैलस भी बहुत अच्छा है वह एक मैगनिफिशन पैलस है वह भी देखें उसके बाद अमेलियन बोर्ग कैस्टल ऑन प्रकोंड बहुत अच्छा है नाइस एरिया और स्टनिंग कैस्टल लें और उसके स्टल में रोजी 12 बज़े डेली 12 क्लॉक और तो लग लो गाट्स चेंज करते हैं सो वो चेंज करना का नजार आप मिस्मत कीजिए वो शोर ली देखें और अंद उदर अंडर कोंट टॉनल भी है उसको भी विसिट कीजिए सो उसके बाद चलेंगे रोसरबोग कैस्टल थोड़ा चोटा ही है बहुत ब्यूटिफुल कैस्टल है गार्डन पूरा सरॉंडिंगे बहुत अच्छा है देखने के लिए यह होने के बाद आप जाहिए दे लिटल मर्मेड दे लिटल मर्मेड इस वन फेमस टूरिस अट्रक् बहुत अच्छा है वह भी आप देखिए वह होने के बाद जाहिए बैकन बैकन इसा यूनिक अमिस्मेंट पार्क और ओल्टस इन डेन्मार्क उधर वाटर राइश भी बहुत है और बहुत कुछ एक्टिविडिस भी है सो बैकन भी विशिट कीजिए सो मैंने आपको अभी जो आपको विंटर में जाना है बहुत अच्छा दिखते हैं वह जगह आप जाइए उसके बाद जाइए और यह बहुत बढ़ा है उसके बाद आपके पास प्राइम है तो आप उसको भी विसेट कीजिए उसके बाद राइब है और उसके बाद फ्रेडरिस बॉर्ग सब्सक्राइब करते हैं बहुत अच्छा है वो भी लेकिन में आपको यह रेकमेंट्स आपको नहीं किया हो मैंने लेकिन अगर आपके पास टाइम है तो आप जा सकते हैं इसके अलाबा आपको कुछ डॉट्स है तो आप मुझे कमंड कर दीजिए जितना जल्दी हो सके मैं